Hey guys, this is me Mrinmoy Karmakar and you are watching your all new YouTube channel The UntoldMak. So guys, आज का वीडियो में भाई मैं बात करने वाला हूँ तुमसे फॉर gap year students के बारे में। जो भी gap year students who are going to take admission in DU और JNU, जो भी बच्चे JNU और DU की फॉर्म इस साल भरे हैं और भरने वाले हैं, जो भी बच्चे एडमिशन लेंगे जिनका गैप है अपने 12th के बाद कुछ सालों का, ओके, उनका क्या हिसाब किताब होगा, उनका एडमिशन प्रोसीजर क्या होगा, क्या कुछ अलग होगा भी या नहीं। Okay, so let's start this video. तो सबसे पहले बात करते हैं JNU की। भाई देखो, JNU में जो होती है gap year स्टूडेंट्स वालों के लिए दो कैटेगरी होती है, एक होती है P1 category और एक होती है P2 category. What exactly P1 and what exactly P2, आइए समझते हैं एकदम एकदम ईजी तरीके से, ब्रो टू ब्रो तरीके से। ओके, P1 category जो होती है वो उन बच्चों के लिए होती है जिनके एक साल की गैप हो या फिर गैप ना हो। ओके, मैक्सिमम एक साल की गैप हो जिनकी, लाइक जिन्होंने अपने 12th 2020 मतलब पिछले साल अगर पास आउट करा है, मैं ये बात कर रहा हूँ फॉर ग्रेजुएशन के लिए, for BA honours in foreign language के लिए JNU में। ओके, तो JNU में P1 category में वो बच्चे जाएंगे जिनके एक साल की गैप होगी मैक्सिमम, या फिर जो बच्चे इसी साल पास आउट करेंगे, जैसे 2021 वाले बच्चे जो पास आउट करेंगे 12th वो जाएंगे P1 category में, और जिन्होंने एक साल पहले या फिर जिनका एक साल गैप होगा मतलब 2020 के बच्चे, तो 2020 और अभी तक के बच्चे जो भी है जो इस साल पास करेंगे सभी के सभी जाएंगे P1 category में। और बाकी उससे पहले कितने भी साल का अगर आपका गैप हो, एक से ज़्यादा साल का गैप होगा अगर आपका, तो आप पूरे के पूरे चले जाओगे P2 category में। मतलब 19 के पहले या 19 से कोई भी बच्चा कितने भी साल हो, 5 साल 6 साल, नो मैटर what, आप जाओगे P2 category में। अब एग्जैक्टली इसके अंदर है क्या, P1 category के जो बच्चे होंगे उनके लिए होगा 80% सीट रिजर्व। समझ रहे हो भाई, 80% मतलब maximum majority of the seats are going to be reserve for P1 category, और P2 category में बचेंगे 20% सीट्स, सीधा सीधा। ओके, मतलब जो P2 category होगा, जो बच्चे का गैप होगा एक से ज़्यादा साल का, उनके लिए बहुत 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 कम सीट्स होंगी, मतलब 20%। और बाकी के बाकी मतलब 80 के 80% जो उनका एक साल का गैप है और जिनका कोई गैप नहीं है, मतलब इसी साल पास आउट करेंगे, उनके लिए प्रॉपर 80% सीट है। तो P2 category के लिए तो थोड़ा टफ होता है कंपटीशन, क्योंकि सीट्स बहुत कम होती है ऐसी JNU में, ऊपर से उसमें भी अगर 80% सीट ऑलरेडी रिजर्व हो और आप 20% वाले कैटेगरी में आती हो तो थोड़ा टफ होता है। बट आपके पास JNU में वो कहते हैं ना, भगवान एक रास्ता बंद करता है दूसरा खोलता है। JNU में आपके पास बहुत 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 सारे वो होते हैं ऑप्शंस रिजर्वेशन के। ओके, अगर आपके पास थोड़े भी कुछ रिजर्वेशन है, क्वार्टाइल डिस्ट्रिक्ट जो होती है JNU में, एक और रिजर्वेशन होती है जहाँ पे आपको पॉइंट मिलते हैं, 5 point, 6 point, 7 point, 8 point, 10 point, 12 point, भाई वो बहुत बड़ी होती है, ठीक है ना, इतनी पॉइंट होती है जो आपको एडमिशन दिला सकती है। ओके, अगर आपका डिस्ट्रिक्ट कोई बैकवर्ड जगह से आता है तो वहाँ भी क्वार्टाइल डिस्ट्रिक्ट वाली चीज़ होती है, तो उसके बारे में बाद में एक्सप्लेन करूंगा। बट P2 category वाले डीमोटिवेट ना होए, आपके पास पढ़ाई तो आपको करनी है एनी how, चाहे आपके पास कितनी भी सीट रिजर्व हो, नो मैटर what, but एक एडवांटेज होता है जो कि P1 category के पास है। 80% सीट आपके लिए नॉर्मल गेम चलेगी, कट ऑफ जो है एक ही लिस्ट होगी लेकिन दोनों अलग अलग होगी, P1 की अलग P2 की अलग। ओके, ऊपर नीचे करके मे भी हो सकता है लिखा हो या फिर आगे पीछे आ सकता है। तो यही था P1 P2, सीधा सीधा P1 वाले के पास 80, P2 वाले के पास 20, P2 जो होते हैं जिनका एक से ज़्यादा साल का गैप हो। ओके, बाकी सारे P1। Okay, so that's it. अब बात करें अगर दिल्ली यूनिवर्सिटी की, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी की सबसे अच्छी गुड न्यूज़ ये है कि यहाँ पे भाई चाहे तुम्हारा कितने भी साल का गैप हो, no matter what, no deduction, तुम पूरे के पूरे सेफ हो, तुम्हारा भाई कोई नंबर का डिडक्शन नहीं होने वाला, you are all safe. Okay, मतलब सीधा सीधा तुम्हारी जो मार्क्स होगी और तुम्हारा एंट्रेंस होगा इस साल उसमें एडमिशन होगा, बाकी कोई इशू नहीं है। ओके, बस एग्जाम दो, अच्छे से निकालो, that's it, और 12th के अच्छे स्कोर करो, कोई gap year डिसएडवांटेज नहीं होता है दिल्ली यूनिवर्सिटी में, that's it. तो यही था P1 and P2 category in JNU, और DU में तो कोई इशू ही नहीं है इस टाइप का, तो that's it, that is all about. अब अगर मैं कॉलेज रीओपनिंग की बात करूँ, जो कि काफ़ी हॉट चीज़ है, काफ़ी हॉट क्वेश्चन है, ओके, तो भाई बता दूँ कॉलेज रीओपन बहुत जल्द होने वाली है तुम्हारी, क्योंकि फर्स्ट ईयर वालों की बात करूँ तो फर्स्ट ईयर वालों की एग्जाम अभी चल रही है, फर्स्ट सेम वालों की, तो अब वो होपफुली ऑनलाइन वाले खत्म होने पे है, काफ़ी सारे एग्जाम अब बस कुछ ही दिन है उसके बाद खत्म हो जाएंगे प्रॉपर आजकल में ही। तो लास्ट तुम्हारा एग्जाम भी खत्म होने वाला है, अब तुम्हारा मिड सेम ब्रेक तो तुम्हें ज़्यादा मिलने वाला है नहीं इस साल, तुम्हें पता है, तो तुम्हारी क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन तुम्हारी क्लासेस ऑफलाइन भी बहुत जल्द स्टार्ट होगी क्योंकि बहुत सारे कॉलेजेस दिल्ली में खुल चुके हैं ऑलरेडी, बस गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी को खुलने की देरी है, तो टेंशन मतलब तुम्हारी कॉलेज बहुत जल्द खुलने वाली। तो भाई वीडियो खत्म करने से पहले एक बहुत मस्त सी अनाउंसमेंट है तुम लोग के लिए, बट उससे पहले मैं हमेशा की तरह रिमाइंड कर दूँ, if you are preparing for JNU BA foreign language 2021, then if you want study material और नोट्स वगैरह के लिए तुम डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम पे DM कर सकते हो। मेरे पास बहुत सारे लोग DM करते हैं हमेशा, हर दिन रिक्वेस्ट भेजते हैं और मैं उनसे पर्सनली बातें करता हूँ, कितनों से तो मैंने फ़ोन पे भी बातें करी है, बहुतों की हेल्प करी है, तुम भी कर सकते हो फ्री में, कोई दिक्कत नहीं है, नो चार्जेस, एनी टाइम जाओ अपने भाई को जाके मैसेज करो, I am there to help you. Okay, अब आते हैं इंपॉर्टेंट नोटिस पे। ये है भाई कि इस चैनल पे do you guys want और नॉट, मुझे बताना कमेंट सेक्शन में कि मैं एक नया student grooming सेशन लाने का सोच रहा हूँ। ओके, जहाँ पे मैं कुछ ग्रूमिंग टिप्स दूंगा अपने भाइयों को या फिर जो भी बहनों को, मतलब जो भी लड़के लड़की जो भी है जिनको है कॉलेज में कैसे रॉक कर सकते हो, कॉलेज में कैसे मोर स्टाइलिश दिख सकते हो। और वो होती है ना कि क्लास में 50 बच्चे होते हैं, ठीक है ना, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको साल 2 साल बाद भी कोई नहीं जानता है। ओके, अगर पढ़ाई की बात हटा दे तो मुझे पता है पढ़ाई is the primary thing, but secondary चीज़ें ये भी होती है। तुम 12th से निकले हो, तुमने अभी अपनी अपनी स्कूल पास आउट करी है, तो तुम भी चाहते हो थोड़ा सा फैशन वगैरह और ग्रूमिंग एंड ऑल कॉलेज में रिलेटेड, कॉलेज से स्टाइल रिलेटेड, और कॉलेज में कैसे तुम अपनी अच्छी नाम बना सकते हो, अच्छी अच्छी टिप्स वगैरह एंड ऑल, कैसे रॉक कर सकते हो दोस्तों के बीच में, क्योंकि ये ज़माना ही प्रॉपर है अटेंशन की। ओके, जहाँ तुम कॉलेज में अपने आप को फेमस बना सकते हो, लोग जान सकते हैं तुम्हारी खुद की नाम से भी। अगर तुम्हारा नाम XYZ है तो लोग को पता होना चाहिए हाँ XYZ बंदा भी नाम का कॉलेज में है और वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिंग है। Okay, so if you want that impression तो प्लीज़ नीचे DM करो कि मैं ये सेशन लाऊं या नहीं, जहाँ पे मैं हेल्प करूँगा तुम्हें अपने वीडियो से fitness tips, grooming tips, college grooming specially college में क्या पहन के जाना है, कैसे रहना है, कैसे बातचीत करना है वगैरह वगैरह। Go and DM me on my Instagram या फिर मुझे नीचे कमेंट पे बताओ, वीडियो को लाइक करो, लिखो, सपोर्ट दो, तो मैं लाऊंगा वैसी series. Okay, so thank you, this is all, thank you for watching this video, I love you guys, see you there next series में।